गुड मॉर्निंग बच्चों, आशा करती हूँ आप सब बहुत ही अच्छे से होंगे। तो चलिए बच्चों, आज हम चैप्टर एट को आगे रीड करते हैं, ठीक है। पिछले वीडियो में हमने वेजिटेरियन मीन्स जो शाकाहारी होते हैं उसके बारे में स्टडी किया। आज हम पढ़ेंगे नॉन वेजिटेरियन मीन्स मांसाहारी। S O M E some, P E O P L E people, L I K E like, T O to, E A T eat, M E A T meat, E double G S eggs, F I S H fish, E T C, T H E Y they, A R E R, C A double L E D called, N O N non, V E G E T A R I N S vegetarians. Some people like to eat meat, eggs, fish, etc. They are called non-vegetarians. मतलब some people मतलब कुछ लोग, कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको मीट मीन्स मांस, एग मीन्स अंडा और फिश मीन्स मछली, ये सब खाना क्या है, पसंद है, है ना, मतलब खाते हैं। और इन्हें क्या कहा जाता है, नॉन वेजिटेरियन, मतलब इनको मांसाहारी कहा जाता है, ठीक है। यहाँ दिया गया है फूड नॉन वेजिटेरियन ईट, मतलब ये फिश, एग एंड मीट, ये सब क्या है, मांसाहारी है, है ना, मांसाहारी फूड है। T H E R E there, A R E R, S O M E some, P E O P L E people, W H O who, D O do, N O T not, E A T eat, A N Y N E, F double O D food, T H A T that, C O M E S comes, F R O M from, A N I M A L S animals. There are some people who do not eat any food that come from animals, ठीक है। मतलब कुछ लोग ऐसे होते हैं बच्चों जिनको कम फ्रॉम एनिमल्स, मतलब एनिमल्स से uh, जो भी चीज़ प्राप्त होता है, है ना, चाहे वो मीट हो, एग हो, फिश हो, ये सब एनिमल्स होते हैं। इसके अलावा आ, मतलब मिल्क, है ना, मिल्क भी हमको एनिमल से ही मिलता है, तो ये सब चीज़ें उनको खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं या बिल्कुल भी नहीं खाते हैं। Do not eat, है ना, कोई भी चीज़ मतलब एनिमल से प्राप्त हुआ कोई भी चीज़ ईट नहीं करते। T H E Y they, D O do, N O T not, E V E N even, I N C L U D E include, M I L K milk, A N D and, M I L K milk, P R O D U C T S products, I N in, T H E R T H E I R their, M E A L S meals, ठीक है। They do not even include milk and milk products in their meals, मतलब वे अपने भोजन में, ठीक है, अभी मैंने बताया कि ये तो फिश, मीट एंड एग्स, ये तो एनिमल्स हैं, है ना, मतलब एनिमल्स से ही प्राप्त होता है। बट एनिमल्स से मिल्क, जो मिल्क होता है वो भी हमको गाय मतलब एनिमल से ही मिलता है। वो मतलब मिल्क या मिल्क प्रोडक्ट मतलब मिल्क से बनी कोई भी चीज़ों को अपने भोजन में, मील में इंक्लूड नहीं करते, ठीक है। T H E S E these, P E O P L E people, A R E R K N O W N noun, A S S V E G A N S vegans. These people are non vegans, मतलब, मतलब ऐसे व्यक्ति को क्या कहा जाता है बच्चों, वेगन्स, मतलब प्योर, मतलब शाकाहारी कहा जाता है, है ना। T H E Y they, E A T eat, F double O D food, T H A T that, C O M E S comes, F R O M from, P L A N T S plants, O N L Y only. They eat food that comes from plants only. और ऐसे व्यक्ति जो होते हैं केवल प्लांट मतलब प्लांट से, अ, मिलने वाली चीज़ों को खाते हैं, है ना, जैसे वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, ये सब चीज़ों को ही खाती हैं, ठीक है। अ, ऐसे व्यक्तियों को वेगन्स कहा जाता है, ठीक है, मीन्स शाकाहारी। जैसे यहाँ दिया है फूड वेगन्स ईट, मतलब इसमें सिर्फ वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स हैं, मतलब प्लांट से ही प्राप्त हुई चीज़ें हैं, ठीक है। W R I T write, T H E the, M E A N S means, O F of, O U sorry F O U R for, O F of, Y O U R your, C L A double S M A T E S classmates, W H O who, A R E R V E G E T A R I A N S vegetarians. Write the means of four of your classmates who are vegetarians. मतलब आपके क्लास में अगर, अ, वेजिटेरियंस हैं, ठीक है, मतलब शाकाहारी व्यक्ति हैं, तो वो चार पीपल का नेम यहाँ लिखना है, अपने चार फ्रेंड का नाम यहाँ मेंशन करना है। क्लियर।
W R I T E write, T H E the, N A M A E S names, O F of, F O U R for, O F of, Y O U R your, C L A double S M A T E S classmates, W H O who, A R E are, N O N non, V E G E T A R I A N S vegetarians. Write the names of four of your classmates who are non vegetarians. Means यहाँ अपने चार फ्रेंड्स मतलब चार क्लासमेट है ना, आपके क्लासमेट में चार, अ, लोगों का नाम लिखना है जो नॉन वेजिटेरियन है, मीन्स मांसाहारी है। ठीक है, मैंने बताया बच्चों, मांसाहारी बोलने का मतलब ये नहीं कि, अ, जो मांस ही खाते हैं, मतलब वे, अ, शाकाहारी चीज़ें भी खाते हैं और, अ, मीट मटन को भी इंक्लूड करते हैं, उनको नॉन वेजिटेरियन मतलब मांसाहारी कहा जाता है। ठीक है, तो यहाँ आप मेंशन कर सकते हैं। तो ये था बच्चों हमारा नॉन वेजिटेरियन मीन्स मांसाहारी। आशा करती हूँ हमने जितना पढ़ा आप लोगों को समझ में आया होगा बच्चों। आप लोगों का एच डब्ल्यू, आप लोगों को भी इस चैप्टर को एक एक स्पेलिंग करके रीड करना है, जहाँ तक हो सके मीनिंग निकालना है एंड कॉपी में नोट करके ग्रुप में सेंड करना है। आज के लिए इतना ही बच्चों, नेक्स्ट डे हम नेक्स्ट वीडियो पे मिलते हैं। Thank you.